Hello everyone, today we are going to discuss about the nucleus. Nucleus जो एक हमारा मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक है सेल बायोलॉजी का, उसके साथ साथ जो इलेवेंथ क्लास बायोलॉजी हमारा cell the unit of life chapter है उसका लास्ट टॉपिक है और मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक है जो कि बहुत ज़्यादा कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछा जाता है। और न्यूक्लियस ही एक ऐसा स्ट्रक्चर है जो डिफ्रेंशिएट करता है दो डिफरेंट टाइप ऑफ सेल में, प्रोकैरियोटिक सेल और यूकैरियोटिक सेल में। प्रोकैरियोटिक सेल में हमें न्यूक्लियस लाइक स्ट्रक्चर नहीं मिलता, बट जो मटीरियल एक कंटेन करता है न्यूक्लियस वो मटीरियल वहाँ मिलता है हमें। ठीक, इसी की प्रेजेंस और एब्सेंस के अकॉर्डिंग हम क्लासीफाई करते हैं सेल्स को प्रोकैरियोटिक यूकैरियोटिक में। क्लियर, तो स्टार्ट करते हैं डिस्कस करना यहाँ पे जो उनके करेक्टरिस्टिक गिवन। तो फर्स्ट यहाँ जो न्यूक्लियस है उसे आइडेंटिफाई किया था रॉबर्ट ब्राउन ने ऑर्चिड प्लांट की रूट की सेल में उन्होंने first of first find out किया था। और इससे पहले ही बहुत लोगों ने फाइंड किया था, बट रॉबर्ट ब्राउन जो है उन्होंने इसे न्यूक्लियस नेम दिया था। और यहाँ जो न्यूक्लियस है ग्रीक वर्ड से फॉर्म हुआ न्यूक्लियस वर्ड, उस न्यूक्लियस का मीनिंग होता है सेंट्रल स्ट्रक्चर या सेंट्रल बॉडी। और जनरली हमें जो स्ट्रक्चर्स हैं हमारे पास उनमें कुछ एक्सेप्शन हैं उनको छोड़ दें तो सभी हमें सेंट्रल स्ट्रक्चर या सेंट्रली जो है हमें न्यूक्लियस मिलते हैं। अब ये है क्या, it is a double membrane structure that enclose all the genetic information. जो जेनेटिक इन्फॉर्मेशन डीएनए के फॉर्म में है, डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड के फॉर्म में, उस इन्फॉर्मेशन को ये कंटेन कर रहा है। ठीक, और है क्या, डबल मेम्ब्रेन स्ट्रक्चर है। इस nucleus is present in all eukaryotic cell except mature mammalian RBC. Mature mammalian RBC की बात करते हैं, उसके साथ साथ हमारे पास जो है कंपेनियन सीव ट्यूब सेल जो पार्ट है उनमें से भी जो है हम बात करें सीव सेल की बात करें, सीव ट्यूब सेल की बात करते हैं, वहाँ भी हमें न्यूक्लियस देखने को नहीं मिलता। उसके अलावा ऑल द सेल जो भी लिविंग सेल्स हैं, प्लांट हैं, एनिमल सेल हैं या प्रोटिस्ट हैं या फंजाइज हैं, सभी में हमें देखने को मिलता है। क्लियर, अब इन दो जगह नहीं मिलता, उसके पीछे भी रीज़न है। मैमलियन आरबीसी में जब वो newly grown newly cell form होते हैं बोन मैरो में, उस टाइम उनमें आरबीसी होता है, बट जैसे वो मैच्योर होते हैं उन्हें नीड जो है न्यूक्लियस की खत्म हो जाती है, उनमें डिजनरेट होते हैं। अदर ऑर्गेनलीज जो है आरबीसी वो भी डिजनरेट हो जाते हैं। बट बात करें कंपेनियन सेल और सीव ट्यूब सेल की बात करें, सीव ट्यूब सेल में नहीं होता न्यूक्लियस, उसके पीछे रीज़न क्या है? रीज़न ये है कि कंपेनियन सेल और सीव ट्यूब सेल दोनों का फंक्शन है कि फ्लोएम के थ्रू, फ्लोएम के पार्ट हैं दोनों, और ये क्या करेंगे, सुक्रोज को ट्रांसपोर्ट करेंगे। सुक्रोज को जब ये ट्रांसपोर्ट कर रहे हैं तो इन्हें कोई भी नीड नहीं होती दूसरी इन्फॉर्मेशन की। तो जो information companion cell companion cell form कर रहे हैं वही इन्फॉर्मेशन सीव ट्यूब सेल को भी चाहिए फंक्शन करने के लिए, इसीलिए जो है इन्हें न्यूक्लियस की नीड नहीं होती। The nucleus is separated from the rest of the cell और the cytoplasm by a nuclear membrane या इन्वेलप। तो ये जो हमारी न्यूक्लियर इन्वेलप है या मेम्ब्रेन है, ये डबल मेम्ब्रेन है, और यही जो है साइटोप्लाज्म से सेपरेट करती है जेनेटिक मटेरियल को। उसके साथ साथ ये मटेरियल कैरी करती है, that material is known as न्यूक्लियोप्लाज्म। अब इसका नेक्स्ट पॉइंट की बात करें, nucleus regulate the integrity of the gene and gene expression, it is also referred as control center of the cell. अब ये करते हैं जो जीन प्रेजेंट, डीएनए प्रेजेंट है उनको रेगुलेट करता है, उनका जो एक्सप्रेशन है वो कंट्रोल करता है, और जो कंट्रोल कर, कर रहा है इन्फॉर्मेशन और उसके साथ साथ ऐसी इन्फॉर्मेशन कंटेन कर रहा है कि उसके अंदर कैपेसिटी है न्यू ऑर्गेनिज्म फॉर्म करने की, और न्यू ऑर्गेनिज्म के फॉर्म करने की जो इन्फॉर्मेशन वो सारी प्रेजेंट डीएनए के अंदर, या जो होल एक्टिविटीज़ परफॉर्म हो रही किसी एक लिविंग बॉडी के अंदर, वो सारी इन्फॉर्मेशन जो है वो केयर कर रहा है, केयर कर रहा है कौन, वो कंटेन कर रहा है कौन, न्यूक्लियस कंटेन कर रहा है, जेनेटिक मटेरियल कंटेन कर रहा है, इसीलिए central centre of the cell भी इसे बोलते हैं। अब शेप की बात आई, the shape of the nucleus is mostly round, generally round होती है, but disc shape depending, disc shape and other shape depending on the type of cell. तो जनरली डिस्क, जनरली जो है मिलेगा आपको राउंड मिलेगा, ओवल मिलेगा, लेकिन शेप अलग से आप जो है डब्ल्यू बी सीज के सेल देखो, डब्ल्यू बी सीज में आपको सेल मिलेंगे, किसी में बाइलोब मिलेंगे, किसी में ट्राइलोब मिलेगा, तो वहाँ पे अलग-अलग जो है, अ, सेल, अ, न्यूक्लियस की शेप मिलेगी आपको, वहाँ देखने को मिलेगी, पॉलीमॉर्फिज्म देखने को मिलेगा वहाँ पे न्यूक्लियस की शेप में। क्लियर। अब ये हो गया यहाँ पे। उसके बाद अब और जो नेक्स्ट बात करें नंबर्स की, ठीक, मोस्टली जो सेल हैं, अ, मोनोकैरियोनिक होंगे, मीन्स सिंगल न्यूक्लियस होगा, mono means single, karyonic means nucleus. But कुछ हमारे पास जो है they are binucleate, वो क्या होंगे, बाईन्यूक्लिएट। जैसे पैरामीशियम की बात करते हैं, वहाँ पे एक लार्जर न्यूक्लियस होगा, एक स्मॉलर न्यूक्लियस होगा, और दोनों के फंक्शन भी अलग-अलग हैं। मल्टी न्यूक्लिएट की बात करें, ओपेंशिया हो गया, स्केलेटल मसल्स हो गई एंड लीवर सेल्स हो गए, ये सभी क्या हैं, ये मल्टी सेल स्ट्रक्चर्स हैं। ये यहाँ, यहाँ में क्या मिलता है, मल्टी सेल स्ट्रक्चर देखने को मिलता है। वहीं हम बात करें position, nucleus is generally centric in position, कहाँ है, सेंट्रिक पोजीशन में, but it is peripheral, peripheral in adipocyte. Fat storing cells जो है हमारे एडिपोसाइट, एडिपोज टिश्यू जो फॉर्म करते हैं, एडिपोसाइट सेल्स, उन एडिपोसाइट सेल में देखोगे कि आपका जो ये पूरा सेल शेप है उसमें न्यूक्लियस यहाँ प्रेजेंट है, और ये पूरा एरिया जो है मेनली क्या प्रेजेंट होगा, यहाँ फैट प्रेजेंट होगा। तो इस तरह के जो स्ट्रक्चर हमें देखने को मिलते हैं। उसके साथ साथ बेसल इन कॉलमनर सेल, जो कॉलमनर एपिथेलियल्स हैं हमारे, वहाँ पे हमें देखने को मिलेगा कि जो, अ, हमारे न्यूक्लियस है कॉलमनर एपिथेलियल में, वो क्या है, बेसल लोकेट, बेस पे लोकेट है। वहीं eccentric in plant cell, eccentric कहाँ रहेगा प्लांट सेल में। दूसरी बात, suspended in the centre of vacuole by cytoplasmic strand in spirogyra, उसके साथ साथ सस्पेंडेड फॉर्म में भी दिखाई देंगे किसमें, हमें स्पायरोगायरा देखने को मिलेंगे। तो पोजीशन जो है वो अलग-अलग हो सकती है, कोई फिक्स नहीं है, बट फ्यू एक्सेप्शंस हैं उनके साथ जो है ये प्रॉब्लम है, अदरवाइज जनरली ये सेंट्रली पोजीशन ही होता है। और इसीलिए जो है रॉबर्ट ब्राउन का जो नेम कॉइन किया था न्यूक्लियस, ये जो पर्पस था न्यूक्लियस का कॉइन करने का वर्ड, वो पर्पस यही था क्योंकि जनरली सेंट्रली मिलता है हमें। अब शेप की बात करें, शेप, अ, of nucleus is variable, shape भी वेरिएबल है, जनरली स्फेरिकल। एग्जांपल क्यूबॉइडल सेल्स हो गए या अदर सेल्स हो गए, उनमें जनरली मिलता है। ओवल मिल रहा है हमें कॉलमनर सेल में, वही डिस्कॉइडेड मिल रहा है फ्लैट सेल्स ऑफ एंडोथीलियम। तो जो हमारे एपिथेलियल सेल है वहाँ पे अलग अलग मिल रहा है, कहीं पे हमें स्फेरिकल मिल रहा है, कहीं पे ओवल मिल रहा है, कहीं पे हमें डिस्कॉइड मिल रहा है। Kidney shape are example of mega nucleus of paramecium. अब जो किडनी शेप मिलेगा वहाँ क्या मिलेगा, मेगा न्यूक्लियस मीन्स जो लार्जर न्यूक्लियस है, क्योंकि मैंने अभी बताया यहाँ पे आपको कि पैरामीशियम में न्यूक्लियस दो मिलते हैं, ठीक, और दो जो न्यूक्लियस मिल रहे हैं वहाँ पे उनमें जो है एक लार्जर होगा एक स्मॉलर होगा, क्लियर। तो उसके अकॉर्डिंग है यहाँ पे। नेक्स्ट बात करें मल्टी लूप मिलेगा आपको, न्यूट्रोफिल से मिल जाएगा, बाइलूड मिलेगा, एसिडोफिल या बेसोफिल जो है न्यूट्रोफिल, वहाँ पे चीज़ देखने को मिलेगी आपको। अब साइज़ पे आ जाए हम, किस पे, साइज़ पे आ जाए कि न्यूक्लियस का साइज, न्यूक्लियस का साइज क्या होगा। Size of nucleus varies greatly and it depend on the nucleocytoplasmic index, size of the cell and function of the cell. अब क्या परफॉर्म कर रहा है सेल जो है, क्या परफॉर्म कर रहा है, इसके अकॉर्डिंग उसका जो साइज है वो भी डिफ्रेंशिएट करेगा, क्लियर। तो ये कुछ चीज़ें हो गई। अब जो नेक्स्ट स्टार्ट करते हैं डिस्कस करना, यहाँ पे हम स्ट्रक्चर की बात करते हैं। तो स्ट्रक्चर के में जब हम बात करना स्टार्ट करते हैं तो हमें क्या मिलता है, the structure of nucleus encompasses the nuclear membrane, nucleoplasm, chromosome और न्यूक्लियस। तीन चीज़ होती हैं। क्या होगा, एक आउटर बाउंड्री, एक इनर बाउंड्री, ये तो मेम्ब्रेन हो गया। इसके अंदर क्या मिलेगा, इसके अंदर मिलेगा मैट्रिक्स, मैट्रिक्स के अंदर क्या मिलेगा, क्रोमेटिन या क्रोमोसोम की बात कर सकते हैं। उसके साथ साथ स्फेरिकल स्ट्रक्चर मिलेगा। ये क्या है, न्यूक्लियस। तो ये चार चीज़ें मिलती हैं। अब इन्हें वन बाय वन जो है हम डिस्कस करना स्टार्ट करते हैं। आपको यहाँ डायग्राम में भी अगर बात करें तो सिंपली आपको ये जो दिख रहा है ये क्या है, आपका न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है, जिसपे आपको बीच में डिसकंटिन्यूटी शो कर रखी है। डिसकंटिन्यूटी शो क्यों करके, क्योंकि वहाँ वहाँ पे क्या है, वहाँ वहाँ पे ओपनिंग प्रेजेंट है, जिसके थ्रू जो इन्फॉर्मेशन या केमिकल्स फॉर्म किए जाते हैं मेटाबॉलिक एक्टिविटी के थ्रू न्यूक्लियस के अंदर, वो वहाँ से साइटोप्लाज्म में आते हैं और वहीं साइटोप्लाज्म से जो मटेरियल्स हैं उन्हीं न्यूक्लियर पोर के थ्रू जो है इंटर करते हैं न्यूक्लियस के अंदर, ठीक। फिर आपको दिखाई पड़ रहा है ये जो स्ट्रक्चर्स हैं ये जो है आपके रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम्स हो गया, ये आपका न्यूक्लियोलाई हो गया, साथ में आपको बहुत सारे फाइबर दिखाई पड़ रहे हैं, वो क्या हो गया आपका क्रोमेटिन हो गया। और जो आपको पर्पल में शो हो रहा है यहाँ पे वो हो गया क्या, matrix, that is known as nucleoplasm, क्योंकि यहाँ पे कौन कंटेन कर रहा है, न्यूक्लियो, न्यूक्लियस के अंदर प्रेजेंट है प्लाज्मा, तो जो प्लाज्मा प्रेजेंट है उसे क्या बोले, न्यूक्लियोप्लाज्म बोल रहे हैं। अब स्टार्ट करते हैं वन बाय वन डिस्कस करना। तो फर्स्ट है हमारे पास न्यूक्लियर मेम्ब्रेन। तो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन क्या है, डबल लेयर्ड स्ट्रक्चर है। न्यूक्लियर मेम्ब्रेन क्या है, डबल लेयर स्ट्रक्चर है। The outer layer membrane is connected to the endoplasmic reticulum. और यहाँ पे आप देख रहे हो कि आउटर मेम्ब्रेन जो होगी वो इंडोप्लाज्मिक मेम्ब्रेन से कनेक्टेड होगी उसके साथ साथ जो है the nuclear envelope consist of phospholipid that form a lipid bilayer. इसमें भी क्या प्रेजेंट, फॉस्फोलिपिड प्रेजेंट है हाई अमाउंट में, जो कि क्या फॉर्म कर रहा है, लिपिड बायलेयर फॉर्म कर रहा है। उसके साथ साथ एक और चीज़ हमें देखने को मिलती है, जो हमारा आउटर इनर मेम्ब्रेन है उसके बीच में स्पेस प्रेजेंट है, दैट स्पेस नहीं, पेरी पेरीन्यूक्लियस स्पेस जो है उसे बोलते हैं, तो वो भी यहाँ हमें देखने को मिलता है। The envelope envelope help to maintain the shape of the nucleus and assist in regulating the flow of molecule in and out of the nucleus through nuclear pore. तो बताया था जो डिसकंटिन्यूटी है वो क्या फॉर्म कर रहा है, न्यूक्लियर पोर फॉर्म कर रहा है। न्यूक्लियर पोर जो है वो क्या है, वो ओपनिंग्स है जो कि क्या मटेरियल के इन साइड और आउटसाइड मूव करने में जो है हेल्प करेंगे। अब आगे और इसी में बात करें, the nucleus communicate with the remaining of the cell और the cytoplasm through the several opening called nuclear pore. तो फिर से वही रिपीट हो गया, न्यूक्लियर पोर जो है वही क्या कर रहा है, सेल के बाहर से और सेल के न्यूक्लियस के बाहर से न्यूक्लियस के अंदर जो कम्युनिकेशन हो रहा है उसमें ये हेल्प कर रहा है। Nuclear pore are the site for the exchange of large molecule. ये भी बात सही है, न्यूक्लियर पोर जो है साइट है जिससे कि जो मॉलिक्यूल्स है वो एक्सचेंज होते हैं, like protein and RNA between the nucleus and cytoplasm. क्योंकि एक अभी आप पढ़ोगे आगे चल के हायर क्लास में कि जो एक प्रोसेस है ट्रांसक्रिप्शन जिसके थ्रू डीएनए में जो जीन्स प्रेजेंट है वो ट्रांसक्रिप्ट होते हैं पार्टिकल प्रोटीन फॉर्म करने के लिए, फॉर्म करते हैं एमआरएनए। अब एमआरएनए जो है न्यूक्लियोपोर के थ्रू बाहर आएगा, बाहर आने के बाद जो है इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की सरफेस पे राइबोसोम्स प्रेजेंट है, ठीक, और सरफेस पे कहाँ प्रेजेंट है, बाहर की साइड प्रेजेंट है। और ये क्या करेंगे, ये जो है उन एमआरएनए को कॉट करेंगे और उसे जो उस पर जो इन्फॉर्मेशन उसको यूटिलाइज करके प्रोटीन फॉर्म करेंगे, ठीक। अब फ्लूइड फिल्ड स्पेस, अब फ्लूइड फिल्ड स्पेस और perinuclear space is between is present between the two layer. तो जो पेरीन्यूक्लियर स्पेस जो भी बता रहा था मैं पीछे बता रहा था कि दोनों के बीच में प्रेजेंट स्पेस जो है वो पेरीन्यूक्लियर है, और ये भी जो है इसकी ये भी एक थिक स्पेस है जो कि प्रेजेंट है। तो ये हमारा क्या हो गया, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन का कॉन्सेप्ट हो गया। अब नेक्स्ट बात करें nucleoplasm. Nucleoplasm is the gelatinous substance within the nuclear envelope. Nuclear envelope के अंदर जो है प्रेजेंट क्या है, एक जिलेटिनस सब्सटेंस प्रेजेंट, जिसे क्या बोल रहे हैं, न्यूक्लियोप्लाज्म बोल रहे हैं, एंड आल्सो कॉल्ड कैरियोप्लाज्म। इसे क्या बोलते हैं, कैरियोप्लाज्म बोलते हैं, क्यों? क्योंकि कैरियो मीन्स क्या हो गया, न्यूक्लियस, और प्लाज्म मीन्स हो गया प्लाज्मा, तो कैरियोप्लाज्म भी यूज करें। The semi aqueous material similar to the cytoplasm and is composed compose mainly of the water of water with dissolve salt. तो यहाँ पे कुछ और नहीं है, यहाँ भी वही होगा। यहाँ पे क्या होगा कि आपके यहाँ पे मिनरल प्रेजेंट होंगे, वाटर प्रेजेंट होगा और प्रोटीन, प्रोटीन या अमीनो एसिड या लिपिड्स प्रेजेंट होंगे। ये चीज़ें जो है नॉर्मली जो भी प्लाज्मा प्रेजेंट है, चाहे साइटोप्लाज्म हो गया या न्यूक्लियोप्लाज्म हो गया, उनमें ये मटेरियल मिलते हैं हमें।
ठीक, आगे गिवन भी है dissolve salt, enzymes, organic molecule suspended within it. The nucleus and chromosome are suspended by the nucleoplasm. उसके साथ साथ जो क्रोमोसोम है या क्रोमेटिन फाइबर जो है और यह न्यूक्लियस हो गया, वो दोनों तीनों चीज़ें जो हैं वो एक तरह से तीनों चीज़ नहीं, क्रोमोसोम और क्रोमेटिन दोनों एक ही चीज़ है, डिपेंड करता है स्टेज क्या उसके अकॉर्डिंग डिफरेंस डिफरेंट वर्ड यूज़ करते हैं। ठीक, कि मीन्स अगर सेल नॉट डिवाइडिंग स्टेज पे है तो वो क्रोमेटिन फॉर्म में रहेगा और डिवाइडिंग स्टेज पे रहेगा तो क्रोमेटिन किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, क्रोमोसोम में हो जाएगा। इसलिए जो है क्रोमोसोम और न्यूक्लियस भी यहाँ प्रेजेंट है, which function to cushion, cushion and protect the content of nucleus. तो एक तरह इसका जो फंक्शन है कि कुशन प्रोवाइड करना और जो कंटेंट है उसे प्रोटेक्शन देना कहाँ पे, न्यूक्लियस के अंदर जो है। नेक्स्ट आ गया न्यूक्लियोप्लाज्म है हमारा। Nucleoplasm also support the nucleus by helping maintain the shape. उसके साथ साथ जो ये प्रेशर मेंटेन करेगा न्यूक्लियोप्लाज्म, उससे न्यूक्लियस की शेप भी मेंटेन रहेगी। एडिशनली एक और बात कर लें हम, nucleoplasm provide medium by which material such as enzyme and nucleotide, DNA and RNA substrate can be transport through the nucleus. और यही जो है एक मीडियम प्रोवाइड कर जिसके थ्रू जो है जो डीएनए ट्रांसक्रिप्ट होगा उससे जो एमआरएनए फॉर्म होगा न्यूक्लियोप्लाज्म के थ्रू ट्रांसपोर्ट होके न्यूक्लियोपोर के थ्रू बाहर आएगा। तो ये एक ट्रांसपोर्टिंग चैनल या ट्रांसपोर्टेशन में भी हेल्प कर रहा है किसके, एमआरएनए के। एमआरएनए क्या, messenger RNA, messenger ribonucleic acid. Substance are exchange between the cytoplasm and nucleoplasm through nuclear pore. तो ये पहले ही बात होती है, रिपीट है हमारा ये। अब नेक्स्ट बात करें क्रोमोसोम एंड क्रोमेटिन की। Chromosome are present in the form of string of DNA and histone. तो क्रोमोसोम क्या है, वो क्या है, डीएनए और हिस्टोन है। हिस्टोन क्या बेसिक प्रोटीन्स है, ठीक। और ये क्या फॉर्म करते हैं, क्रोमेटिन फॉर्म करते हैं। अब क्रोमेटिन क्या है, क्रोमेटिन क्रोमोसोम में कोई भी डिफरेंस नहीं है, जो उनका कॉन्स्टिट्यूएंट है सेम है, बस डिफरेंस ये है कि जो दो डिफरेंट स्टेज है सेल की, एक डिवाइडिंग नॉन डिवाइडिंग, उसके अकॉर्डिंग हमें स्ट्रक्चर दिखाई पड़ते हैं। Chromosome is made up of chromatin, chromatin is made up of DNA, RNA and protein. Chromatin किससे बना है, डीएनए से बना है, आरएनए से, प्रोटीन से बना है। सॉरी यहाँ आरएनए नहीं आएगा, डीएनए एंड प्रोटीन से बना हुआ है। At interphase chromosome are visible as a thin chromatin fibre present in the nucleoplasm. जब इंटरफेज होगा, जब सेल डिवाइडिंग के डिवाइड डिवीजन के लिए प्रिपेयर हो रहा होगा, उस टाइम हमें अपीयर होगा सेल के स्टेज में क्रोमेटिन स्टेज दिखाई पड़ेगा। During cell division the chromatin fibre condense and chromosome are visible with distinct feature. अब जब सेल डिवाइड होना स्टार्ट कर जाएगा तो ये कंडेंस होंगे और डिस्टिंक्ट फीचर फॉर्म करेंगे, क्रोमोसोम फॉर्म करेंगे। क्रोमोसोम मीन्स क्या होता है, कलर्ड बॉडी होता है, ठीक। क्रोम मीन्स कलर और, और जोम मीन्स बॉडी।
When cell when cell is uh, resting that is not dividing the chromosome are organized into entangled structure called chromatin. और जब सेल डिवाइड नहीं कर रहा होता तो एक इंटेंगल्ड स्ट्रक्चर दिखाई पड़ता है जो कि प्रोटीन प्रोटीन और डीएनए जो है आपस में इंटेंगल्ड हो जाते हैं और वो जो फाइबर फॉर्म करते हैं वही क्या होता है हमारा क्रोमेटिन होता है। बार बार वही चीज़ें जो है घुमा घुमा के यहाँ पे एक्सप्लेन की हुई हैं। Every chromosome Every chromosome essentially has a primary construction or the centromere on the side of uh, side of which disc shape structure called kinetochore. तो जो क्रोमोसोम है क्रोमोसोम जैसे ये क्रोमोसोम हो गया ये क्रोमोसोम हो गया वहाँ पे डिस्क लाइक स्ट्रक्चर दिखाई पड़ता है हमें सेंट्रोमियर पे यहाँ पे जहाँ पे ज्वाइन हो रहे हैं। जो ये डिस्क लाइक स्ट्रक्चर है इस डिस्क लाइक स्ट्रक्चर को बोलते हैं kinetochore. And this kinetochore is very important for the division और फॉर the cell division क्यों? क्योंकि सेल्फ सेल जो है जब डिवाइड करता है उस टाइम जो स्पिंडल फाइबर्स हैं वो अटैच करते हैं। अटैच करने के बाद ये वाला पोर्शन जो है ये टुवर्ड पोल जाएगा दिस पोल जाएगा टुवर्ड दिस पोल जाएगा and this will help in dividing the cell into two. Next बात करें centromere hold two chromatids of a chromosome. और सेंट्रोमियर जो दो क्रोमेटिड, एक क्रोमेटिड ये हो गया, एक ये हो गया, एक ये हो गया, तो ये सेंट्रोमियर है, ठीक। और सेंट्रोमियर पे जो डिस्क प्रेजेंट है वो क्या काइनेटोकोर है। अब सेंट्रोमियर क्या कर रहा है, दो डिफरेंट क्रोमेटिड, एक ये, ये जो है क्या है, टू क्रोमेटिड्स हैं, इनको आपस में होल्ड करने में भी हेल्प करता है। अब नेक्स्ट बात करें on the position of centromere. अब सेंट्रोमियर कहाँ पे पोजीशन है उसकी, उसके अकॉर्डिंग हम जो है क्रोमोसोम को फोर टाइम में डिवाइड करते हैं, मेटासेंट्रिक, सब मेटासेंट्रिक, एक्रोसेंट्रिक, टीलोसेंट्रिक, ठीक। अब जो इनकी पोजीशन के अकॉर्डिंग हमारे पास कितने टाइप के क्रोमोसोम हो गए, फोर हो गए। मेटासेंट्रिक में क्या होगा, मिडल सेंट्रोमियर, सेंट्रोमियर कहाँ पे होगा, मिडल में होगा, और हमारे पास इक्वल आर्म फॉर्म होगा, जैसे ये हो गया, ये हो गया, यहाँ मिडल में प्रेजेंट है, जितनी लेंथ इधर है उतनी लेंथ इधर है, बोथ साइड, क्लियर। तो अगर ऐसा दिखाई पड़ रहा है तो हमारा जो सेंट, जो हमारा क्रोमोसोम होगा वो कौन सा होगा, मेटासेंट्रिक टाइप होगा। अब दूसरी बात करें, अब दूसरी बात करें किसकी, सब मेटासेंट्रिक की बात करें तो ये कह रहा है has centromere slightly away from the middle, middle से थोड़ा स्लाइटली अवे कर जाएगा, and middle of the chromosome resulting one shorter arm and one longer arm. तो यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे ये हो गया हमारा, ठीक, इससे क्या हो गया, हमारा एक ये लॉन्गर आर्म मिल गया और एक ये शॉर्टर आर्म मिल गया। क्यों? क्योंकि यहाँ सेंट्रोमियर शिफ्ट कर गया। तो ऐसे क्रोमोसोम जहाँ पे एक लॉन्गर आर्म होगी और एक शॉर्टर आर्म होगी, वो हमारा क्या हो गया, सब मेटासेंट्रिक हो गया। नेक्स्ट बात करें इसकी एक्रोसेंट्रिक क्रोमोसोम की बात करें। एक्रोसेंट्रिक क्रोमोसोम में क्या होता है, centromere is situated very close to its end, forming one extremely short and one very long. अब यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे ये हो गया, सेंट्रोमियर यहाँ पे लोकेटेड है। कहाँ पे? यहाँ पे। तो ये एक एक्सट्रीमली लॉन्ग हो गया और ये एक्सट्रीमली शॉर्ट हो गया। तो डिपेंडिंग ऑन द सेंट्रोमियर जो हमारे पास ये डिफरेंट स्ट्रक्चर फॉर्म हो रहे हैं। एक्रोसेंट्रिक में क्या होगा? एक लॉन्गर आर्म होगी, एक शॉर्टर होंगी एक्सट्रीमली। यहाँ पे लॉन्गर और शॉर्टर की थी, लेकिन यहाँ extremely short extremely long arm होगी। अब टीलोसेंट्रिक में क्या होगा? हैज़ अ टर्मिनल सेंट्रोमियर। यहाँ पे क्या होगा? ये हो गया और ये हो गया, क्रोमो सेंट्रोमियर होगा यहाँ पे प्रेजेंट होगा, ठीक। तो ये हो गया टर्मिनल सेंट्रोमियर। अब जो ये डिफरेंट टाइप्स ऑफ हैं हमारे पास, वो यहाँ पे हम एक्सप्लेन इस डायग्राम के थ्रू आप समझ सकते हैं। ये मेटासेंट्रिक हो गया, सब मेटासेंट्रिक हो गया, ठीक। आ, ये दोनों दोनों ही जो है, ये जैसे आप समझ सकते हैं, ये मेटासेंट्रिक यही मेटासेंट्रिक है, ये सब मेटासेंट्रिक हो गया और ये जो है एक्रोसेंट्रिक हो गया। इसका ही एक और होगा जो कि टीलोसेंट्रिक होगा। अब यहाँ पे समझ एक और चीज़ इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ रखी, सैटेलाइट। हमें कुछ हमारे क्रोमोसोम है वहाँ पे फाइब्रस स्ट्रक्चर दिखाई पड़ते हैं एंड जो एक कंस्ट्रक्शन फॉर्म करते हैं, एक कंस्ट्रक्शन फॉर्म करते हैं and these construction are known as satellite. तो क्रोमोसोम के टॉप पर या अपेक्स पे अगर हमें कुछ फाइब्रस स्ट्रक्चर दिखाई पड़ते हैं ऑब्जर्व करने पे और जो है वो कंस्ट्रक्शन फॉर्म करें, then that construction is known as secondary constriction और सैटेलाइट। अब नेक्स्ट बात करें यहाँ पे क्रोमोसोम के बाद न्यूक्लियोलस की, क्योंकि ये भी स्ट्रक्चर हमारा जो है न्यूक्लियस के अंदर मिलता है और इसकी भी इंपॉर्टेंस है। The nucleolus is a dense membrane less structure. तो ये इसमें क्या है, मेम्ब्रेन लेस स्ट्रक्चर है, न्यूक्लियस के अंदर बस स्ट्रक्चर प्रेजेंट है, इस पर कोई मेम्ब्रेन नहीं प्रेजेंट है। Composed of RNA and protein called nucleolus. तो ये क्या है, कंपोज करता है आरएनए एंड प्रोटीन की। आरएनए जो फॉर्म होता है, राइबोन्यूक्लिक एसिड फॉर्म होता है, वो मेनली न्यूक्लियस ही फॉर्म करता है। उसके साथ साथ जो हिस्टोन प्रोटीन फॉर्म हो रहे हैं, जो न्यूक्लियस को या सॉरी क्रोमेटिन को बाइंड करने में हेल्प कर रहे हैं। एक फिनोमेना पढ़ोगे अभी आप ट्वेल्थ क्लास में, बीट्स ऑन स्ट्रिंग मॉडल पढ़ोगे या न्यूक्लियोसोम पढ़ोगे, तो ये दो कॉन्सेप्ट जो हैं ये इसी से रिलेटेड हैं। नेक्स्ट पॉइंट की बात करें, some of the eukaryotic organisms have nucleus that contain up to four nuclei. कुछ में ऐसे मिलेगा एक से ज़्यादा भी न्यूक्लियाई मिलेंगे, डिपेंड करता है उसका फंक्शन क्या है। The nucleolus contain nucleolar organizer NOR which are parts of chromosome with the gene for ribosome synthesis on them. तो यहाँ पे क्या प्रेजेंट है, कुछ स्ट्रक्चर प्रेजेंट है जो कि राइबोसोम सिंथेसिस करने में भी हेल्प करेंगे। And the nucleolus help help to synthesize ribosome by transcribing and assembling them. तो यहाँ पे ट्रांसक्राइब होंगे वो जीन और असेंबल होंगे, जिससे कि क्या फॉर्म होगा, हमारा राइबोसोम फॉर्म होगा। राइबोसोमल आरएनए सब यूनिट्स फॉर्म होंगी and these sub units join together to form a ribosome during protein synthesis. और एक और चीज़ आप पढ़ेंगे कि राइबोसोम जो होते हैं हमारे वो यूनिट्स में होते हैं, और राइबोसोम जो हमारे यूनिट्स में होते हैं उन्हें उन्हें हम क्या बोलते हैं, उन्हें हम बोलते हैं जो है आ, उन्हें जो हम बोलते हैं क्या बोलते हैं, उन्हें हम बोलते हैं लार्जर यूनिट और स्मॉल यूनिट। स्मॉल यूनिट जो हमारी हो जाती है वो होती है हमारी कौन सी, स्मॉल यूनिट जो हो गई, जैसे हम बात करें प्रोकैरियोटिक में पीछे पढ़ा है हमने, प्रोकैरियोटिक में हमें एक सेवेंटी एस मिलेगा और यूकैरियोटिक में जो है मिलेगा एटी एस का मिलेगा। ये जो है एक दो यूनिट से बने, सेवेंटी एस जो बनता है हमारा फिफ्टी थर्टी से बनता है, वहीं जो एट्टी एस बनता है हमारा बनता है किससे, सिक्सटी और फोर्टी से बनता है। क्लियर। इसको डिटेल में जब राइबोसोम वाला वीडियो डिस्कस करेंगे तो वहाँ पे वो हम डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट बात करें, the nucleus disappearing during the prophase and reappear in telophase. उसके साथ साथ एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि जो हमारे न्यूक्लियस हैं वो डिसअपियर हो जाएंगे during the cell division prophase stage पे, और फिर से ये अपीयर कब होंगे, जब हमारी जो है टीलोफेज होगी, मीन्स जब डिवीजन स्टॉप हो जाएगा। क्लियर, और साइटोकाइनेसिस के लिए प्रोसीड होगा, उस टाइम जो है ये दोबारा रीअपियर होंगे, फॉर्म होंगे सेल के अंदर। अब नेक्स्ट और लास्ट बात जो यहाँ करनी है फंक्शन की न्यूक्लियस की, तो न्यूक्लियस का मेन फंक्शन है कि ये जो है इंफॉर्मेशन कंटेन करता है और उस इंफॉर्मेशन के थ्रू जो है प्रोटीन सिंथेसाइज करने में हेल्प करता है। अब जो अदर फंक्शंस हैं वो यहाँ पे गिवन आपको, जैसे first it control the heredity characteristic of an organism. इसमें सभी के जीन्स प्रेजेंट है और सभी जीन्स किसके लिए रिस्पॉन्सिबल है, किसी एक पार्टिकुलर ट्रेट के लिए। तो जब ये एक सेल से दूसरे सेल ट्रांसफर होंगे तो वो करेक्टर्स भी ट्रांसफर करेंगे। Next, it main cellular metabolism through controlling synthesize of particular enzyme. उसके साथ साथ ये कर रहे हैं पार्टिकुलर एंजाइम या प्रोटीन फॉर्म करने में भी हेल्प करेंगे। It is responsible for protein synthesis, cell division, growth and differentiation. ये सारी चीज़ें जो हैं उन सभी के लिए रिस्पॉन्सिबल कौन है, हमारा न्यूक्लियस है। क्लियर, प्रोटीन सिंथेसिस में करेगा, सेल डिवाइड करेगा तो उसके लिए मेन न्यूक्लियस डिवीजन इंपॉर्टेंट है। सेल की ग्रोथ एंड डेवलपमेंट, किसी की ग्रोथ एंड डेवलपमेंट हो रही उसके लिए भी न्यूक्लियस ही रिस्पॉन्सिबल है। नेक्स्ट बात करें, store heredity material in the form of DNA strand, also store protein and ribosome, ribonucleic acid. तो ये डीएनए, डीएनए स्टोर करता है, डीएनए जो कि हेरिडिटी मटेरियल है वो स्टोर करता है न्यूक्लियस, और प्रोटीन के साथ साथ आरएनए भी स्टोर करता है, किससे, न्यूक्लियर, न्यूक्लियोलस के through. It is a site of transcription process in which messenger RNA are produced for protein synthesis. और जो प्रोटीन सिंथेसिस है उसके लिए हमें क्या चाहिए, एमआरएनए। एमआरएनए फॉर्म कैसे होता है, डीएनए के ट्रांसक्रिप्शन से। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, बिना डीएनए के प्रोटीन नहीं फॉर्म हो सकता। It help in exchange of DNA and RNA hereditary material and between the nucleus and the rest of the cell. Nucleus की बात करें, it help in exchange of DNA and RNA hereditary material between the nucleus and rest of the cell. तो डीएनए जो है इंफॉर्मेशन फॉर्म किया, उस इंफॉर्मेशन को न्यूक्लियस से साइटोप्लाज्म में आया, साइटोप्लाज्म में जो ट्रांसलेट हुआ, ट्रांसलेट होकर प्रोटीन फॉर्म किया। तो ये भी इस फंक्शन को परफॉर्म करने में भी न्यूक्लियस का ही रोल है। Nucleus produce ribosome and are known as protein factories. Nucleus के हैं न्यूक्लियस क्या है? राइबोसोम फॉर्म करते हैं और राइबोसोम को क्या बोलते हैं? प्रोटीन फैक्ट्री फॉर्म करते हैं क्योंकि राइबोसोम का सबसे बड़ा रोल होता है प्रोटीन फॉर्मेशन में। It also regulate the integrity of gene and gene expression और जीन जो है उसका एक्सप्रेशन हो गया, उसका एक्सप्रेशन हो गया या कोडिंग ऑफ़ जीन हो गई, वो सब चीज़ें रेगुलेट कौन करता है? हमारा न्यूक्लियस करता है, न्यूक्लियस के अंदर जेनेटिक मटेरियल वो करता है। तो ये सारे फ़ंक्शंस हो गए। अब जो है यहाँ पे आगे डिस्कस करना स्टार्ट करेंगे, जो अदर टॉपिक्स हैं यहाँ पे हमारे, वो हम डिस्कस करेंगे और इसी के कंप्लीट होने के साथ साथ यहाँ पे हम कंक्लूड करेंगे।